Hello friends, welcome to my class Rajni stitching classes. और आज की वीडियो में हम आपको umbrellakurti ki cutting करना सिखाएंगे। और ये हमारा फैब्रिक तीन मीटर है और ये कॉटन का फैब्रिक है। तो स्टार्ट करते हैं हम कि umbrellakurti ki cutting किस तरीके से की जाती है। तो सबसे पहले हम फैब्रिक को फोर फोल्ड करेंगे और कपड़े को नीचे से जहाँ भी एक्स्ट्रा कपड़ा है बराबर कर देंगे लाइन खींच के, और फिर उसको कट कर देंगे हम। नीचे से हमें कपड़ा बराबर करना है, एक सीधी लाइन खींच के कपड़े को बराबर कर देंगे। और अब हम इसका टॉप पार्ट निकालेंगे। तो ये हमने कपड़े को लंबाई की तरफ से फोर फोल्ड करके पंद्रह इंच पे हम टॉप पार्ट लेंगे इसका, कुर्ती का। इस तरीके से हमें पंद्रह पंद्रह इंच पे निशान लगाना है और सीधी लाइन एक खींच देंगे हम। ये हमने पंद्रह इंच पे निशान लगाया है और सीधी लाइन खींच दी है। और इस तरीके से अब हम कटिंग कर देंगे। ये हमारा टॉप पार्ट निकल चुका है। और अब हम बैक और फ्रंट पार्ट दोनों को अलग करके इस तरीके से हम अलग कर देंगे क्योंकि ये जॉइंट था। और अब हम अलग-अलग निशान लगाएंगे बैक और top part, back and front part का। तो पहले हम बैक पार्ट का निशान लगाएंगे। तो ये हमारा पंद्रह पंद्रह इंच पे है, बिल्कुल बराबर हमें पंद्रह इंच पे लेना है लंबाई टॉप पार्ट में। आप अपनी मर्ज़ी से कितना भी ले सकते हैं, आप चौदह इंच भी ले सकते हैं। ये चौदह इंच टॉप पार्ट तैयार होगा और एक इंच हमारा सिलाई में जाएगा, तो इसलिए हमने पंद्रह इंच लिया है। और अब हम शोल्डर लेंगे साढ़े छः इंच और आर्म होल लेंगे हम साढ़े सात इंच, एक इंच हम एक्स्ट्रा जोड़ेंगे इसमें। और फिर इस तरीके से हम एक बॉक्स बना देंगे और फिर डेढ़ इंच पे हम गुलाई देंगे। हमने जितनी भी आर्म होल की लंबाई ली है उसका सेंटर निकाल के फिर हम इस तरीके से गोलाई देंगे। और अब फिर हम चेस्ट लेंगे। चेस्ट हमारी अड़तीस है तो उसका फोर्थ पार्ट होगा तो साढ़े नौ, और उसमें टू इंच जोड़ेंगे। तो ये कपड़ा हमारा थोड़ा कम पड़ रहा है तो हम अलग से कपड़ा जोड़ेंगे इसमें। और अब हम कमर का निशान लगाएंगे। तो कमर हमारी छत्तीस है तो उसमें हम फोर्थ पार्ट करेंगे तो नौ इंच और उसमें दो इंच जोड़ेंगे। तो इस तरीके से हमारा निशान लग चुका है। और एक इंच की हम नीचे से गुलाई देंगे, इससे घेरा अच्छा आता है टॉप का। नीचे से इस तरीके से हमने। और अब हम अपने बैक पार्ट का जो भी निशान लगाया है उसकी हम कटिंग कर देंगे।
और इसमें हम एक्स्ट्रा कपड़ा जोड़ेंगे चौड़ाई में, वो हम आपको सिलाई में सिखा बताएंगे। और अब हम गले का निशान लगाएंगे तो गले की चौड़ाई साढ़े तीन इंच और लंबाई भी साढ़े तीन इंच होगी। और इस तरीके से हम गोलाई दे देंगे बैक पार्ट में। ये हमारे बैक पार्ट के गले का निशान लग चुका है। और अब हम बैक पार्ट को फ्रंट पार्ट पे रखकर उस पर भी वैसे ही निशान लगा देंगे, बस थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा हमें फ्रंट पार्ट में। पहले हम गले की कटिंग करेंगे। और फिर नीचे से कट कर देंगे, पूरा वैसे ही होगा। और अब हम थोड़ा सा हमें गला बड़ा चाहिए फ्रंट पार्ट में, तो हम दो इंच और बढ़ा दे रहे हैं, पाँच इंच कर दे रहे हैं। और आर्म होल में हमें हाफ इंच की गोलाई गहराई चाहिए होती है फ्रंट पार्ट के आर्म होल में, तो वो हमें थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा, इसलिए हमने ये अलग से निशान लगाए फ्रंट पार्ट में। इस तरीके से हमारी आर्म होल की गोलाई हो चुकी है। ये हमारा फ्रंट पार्ट भी तैयार हो चुका है। ये हमारा बैक और फ्रंट पार्ट दोनों तैयार हो चुके हैं टॉप पार्ट के। अब हम घेरा बनाएंगे। तो कपड़े को हम ट्रायंगल शेप में फोर फोल्ड करेंगे इस तरीके से। पहले हम और फिर जो टॉप पार्ट है उसका एक पार्ट लेके उसको इस तरीके से हम ऊपर की साइड रखेंगे, जिस तरीके से वीडियो में दिख रहा है। और फिर इस तरीके से हम गोलाई में एक निशान लगा देंगे। कपड़े को हमें ट्रायंगल शेप में फोर फोल्ड करना है। ये हमने टॉप पार्ट रख के एक ऊपर गोलाई दे दी है और फिर इस गोलाई से ही हमें नीचे का घेरे का निशान लगाना है। और फिर हमें यहीं से हम नीचे के घेरे का निशान लगाएंगे। तो पहले हमने इस तरीके से हम ट्रायंगल शेप में रखा है कपड़े को और फिर हम यहाँ से हम ऊपर से पहले हम कट कर देंगे और फिर यहाँ से हमने चालीस चालीस इंच में निशान लगाया है और फिर कट कर देंगे पूरे घेरे पे। और ये हमारा कटिंग हो चुकी है। अब हम आर्म होल का, अब हम बाजू का निशान लगाएंगे। तो बाजू पहले हम एक बाजू के निशान लगाएंगे। तो बाजू हम की चौड़ाई हमारी साढ़े नौ इंच रहेगी, क्योंकि जितना भी आर्म होल होता है उसमें दो इंच प्लस करते हैं, दो या तीन इंच।
ऊपर से हम दो इंच लेंगे, यहाँ साइड से हम तीन इंच लेंगे और नीचे से बाजू की मोरी हमारी छः इंच होगी, उसमें डेढ़ इंच हम मार्जिन लेंगे और फिर हम ऊपर से एक गोलाई दे देंगे। बाजू की कटिंग हमने अपनी वीडियो में सिखा रखा है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देख सकते हैं उसमें जाके। इस तरीके से हमने गोलाई दे दी है कि किस तरीके से बाजू की कटिंग होती है। और ये हमारी एक बाजू कट चुकी है और इसी तरीके से हम दूस, दूसरे कपड़े पे रख के दूसरी बाजू को कट कर देंगे। और ये हमारी एक बाजू कट चुकी है और फिर हमने इसी तरीके से दूसरी बाजू भी कट कर दी है। और अब हम जो आगे की बाजू पे जो हम हाफ़ इंच की गोलाई देते हैं, उसकी हमें गहराई देते हैं, उसकी कटिंग करनी है हमें। और पीस सेंटर पे हम कट कर देंगे थोड़ा। और अब हमारी कटिंग हो चुकी है। ये हमारे टॉप पार्ट के दोनों पार्ट तैयार हो चुके हैं। ये हमारी बाजू तैयार हो चुकी है दोनों। और ये हमारा घेरा तैयार हो चुका है umbrellakurti का। तो जो भी अगर चीज़ नहीं समझ आए वो हम क्लियर आपको सिलाई में सिखाएंगे और अच्छी तरीके से उसमें आपको और क्लियरली सिखाएंगे। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।